नमस्कार, आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार संध्या। पुद्दुचेरी, लक्षद्वीप और गोआ सामाजिक प्रगति सूचकांक में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश बने। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा, विदेशी उपग्रहों के प्रक्षेपण के माध्यम से अंतरिक्ष क्षेत्र प्रमुख विदेशी मुद्रा अर्जक के रूप में उभर रहा है। पांचवीं स्वदेश निर्मित स्कॉर्पीन श्रेणी की पनडुब्बी वागीर भारतीय नौसेना में शामिल की गई। इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पहले ग्रीन स्टील ब्रांड का शुभारंभ किया। मोटा अनाज के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए संसद में मोटा अनाज खाद्य उत्सव मनाया गया। और मुंबई में पांचवें और अंतिम महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को एक सौ सत्तानवे रन का लक्ष्य दिया। समाचार संध्या के साथ मैं मुकेश कुमार। सरकार ने आज देश के राज्यों और जिलों के लिए सामाजिक प्रगति सूचकांक जारी किया है। इसे प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद ने प्रतिस्पर्धी और सामाजिक प्रगति अनिवार्यता के संस्थान के साथ मिलकर तैयार किया है। एक रिपोर्ट।
पुद्दुचेरी, लक्षद्वीप और गोवा श्रेष्ठ कार्य प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं। श्रेष्ठ कार्य प्रदर्शन करने वाले तीन जिले हैं हिमाचल प्रदेश में शिमला और सोलन तथा मिजोरम में आइजोल। पुद्दुचेरी ने देश में सबसे अधिक पैंसठ दशमलव नौ नौ अंक प्राप्त किए हैं। ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता और चैन, आश्रय और जल तथा स्वच्छता जैसे तत्वों में बेहतर कार्य प्रदर्शन का द्योतक है। पैंसठ दशमलव आठ नौ अंक के साथ लक्षद्वीप दूसरे और पैंसठ दशमलव पाँच तीन अंक के साथ गोवा तीसरे स्थान पर है। झारखंड और बिहार सूचकांक में सबसे नीचे हैं। सामाजिक प्रगति सूचकांक तीन महत्वपूर्ण आयाम से संबंधित बारह घटकों के अनुसार अंकों के आधार पर तैयार किया जाता है। इन घटकों में शामिल हैं मूलभूत मानवीय आवश्यकताएं, कल्याण की आधारशिला और अवसर। समाचार कक्ष से अलका सिंह।
परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय अंतरिक्ष क्षेत्र बड़ी संख्या में विदेशी उपग्रह छोड़े जाने के जरिए प्रमुख विदेशी मुद्रा अर्जित करने वाले क्षेत्र के रूप में उभर रहा है। संसद टीवी से बातचीत में उन्होंने बताया कि अंतरिक्ष क्षेत्र को निजी भागीदारी के लिए खोल दिया गया है।
स्पेस अंतरिक्ष विभाग जो गोपनीयता के पर्दे में काम करता था उसको प्राइवेट पार्टिसिपेशन के लिए खोल दिया गया। आज यह कि हमारे पास 110 से अधिक प्राइवेट स्टार्टअप्स हैं। आज हम इस स्थिति में हैं कि हम विदेशी सैटेलाइट श्रीहरिकोटा से लॉन्च करते हैं।
डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बताया कि विदेशी उपग्रह प्रक्षेपण से 220 मिलियन यूरो की आय हुई, जबकि पिछले आठ वर्ष में एक सौ सत्तासी मिलियन यूरो अर्जित किए गए थे।
हमारे यहाँ से विदेशी सैटेलाइट जो लॉन्च हुए हैं उनकी संख्या है तीन सौ पचासी और इन तीन सौ पचासी में से तीन सौ तिरपन यानी लगभग अस्सी प्रतिशत पिछले साढ़े आठ वर्षों में, यानी ये सारा क्वांटम जंप जो हुआ है ये मोदी जी के कार्यकाल में हुआ है।
अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत एक निजी क्षेत्र उद्यम न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड को अंतरिक्ष गतिविधियों में वाणिज्य उन्मुख दृष्टिकोण के जरिए सशक्त बनाया गया है। इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने आज नई दिल्ली में भारत के पहले ग्रीन स्टील ब्रांड कल्याणी फेरेस्ट्रा का शुभारंभ किया। अपनी तरह के पहले इस्पात का निर्माण पुणे की स्टील कंपनी कल्याणी ग्रुप ने किया है। इसके लिए अक्षय ऊर्जा स्रोतों का उपयोग किया गया है। इस प्रक्रिया में पर्यावरण में कार्बन उत्सर्जन नहीं होता है। इस अवसर पर श्री सिंधिया ने कहा कि ये उद्योग इस्पात उद्योग में क्रांतिकारी बदलाव है। स्कॉर्पीन श्रेणी की पांचवीं पनडुब्बी वागीर को आज भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। इसे Mazagon dock ship builders limited ने तैयार किया है। ये पनडुब्बी कलवरी श्रेणी की पनडुब्बियों के निर्माण की परियोजना प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत बनाई गई है। प्रोजेक्ट 75 में स्कॉर्पीन डिजाइन की छह पनडुब्बियों का भारत में निर्माण किया जाना है। वागीर की शुरुआत 12 नवंबर 2020 को हुई थी। इस वर्ष पहली फरवरी से इसका समुद्र में परीक्षण शुरू हुआ। पिछली पनडुब्बियों की तुलना में इसने बहुत कम समय में हथियार और सेंसर सहित सभी प्रमुख परीक्षण पूरे कर लिए हैं। 24 महीने की अवधि में नौसेना को तीसरी पनडुब्बी का सौंपा जाना महत्वपूर्ण उपलब्धि है। सरकार ने कहा है कि सागरमाला परियोजनाओं के अंतर्गत अब तक लगभग एक हजार आठ सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता जारी की जा चुकी है। पत्तन, पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने आज राज्यसभा में ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि सागरमाला कार्यक्रम से जुड़ी परियोजनाओं के लिए प्रमुख बंदरगाहों और राज्य समुद्री बोर्डों को वित्तीय सहायता प्रदान की गई है। ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध हैं। समाचार संध्या में आपका फिर स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य नेताओं ने आज संसद भवन में दोपहर का भोजन किया। 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष के रूप में मनाने की तैयारी के रूप में नेताओं को मोटे अनाज से बने व्यंजन परोसे गए। प्रधानमंत्री ने ट्विटर पर कहा कि दोपहर भोज में विभिन्न राजनीतिक दलों की भागीदारी देखकर प्रसन्नता हुई। एक रिपोर्ट।
आज मंत्रालय ने देश में मोटे अनाज को प्रोत्साहन देने के लिए ज्वार, बाजरा और रागी जैसे पौष्टिक अनाज से बने व्यंजनों को शामिल कर दोपहर भोज का आयोजन किया। इसमें उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश, पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवेगौड़ा, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी, राज्यसभा के नेता और केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और अन्य मंत्री तथा राज्यसभा और लोकसभा के सांसद भी शामिल हुए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहल और भारत सरकार के प्रस्ताव पर संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष घोषित किया है। इसे दुनिया भर में मनाया जाएगा। समाचार कक्ष से पारस की रिपोर्ट के साथ मैं मुनीष शर्मा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज संसद भवन परिसर में भारतीय जनता पार्टी संसदीय दल की बैठक को संबोधित किया। श्री मोदी ने संसद सदस्यों से मोटा अनाज अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2023 को जन आंदोलन बनाने का आह्वान किया। बैठक के बाद संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने बताया कि प्रधानमंत्री ने दो पहलुओं पर बल दिया है। पहला, मोटे अनाज के माध्यम से पोषण अभियान का प्रचार और दूसरा, मोटे अनाज से बने खाद्य पदार्थों को लेकर जागरूकता फैलाना। इससे जी ट्वेंटी की बैठकों और कार्यक्रमों में शामिल प्रतिनिधि इसके महत्व को समझ सकेंगे। संसद के दोनों सदनों में स्वतंत्रता संग्राम में भारतीय जनता पार्टी के योगदान पर कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे की कथित रूप से आपत्तिजनक टिप्पणी पर हंगामा हुआ। राजस्थान के अलवर में एक समारोह को संबोधित करते हुए श्री खड़गे ने भाजपा के खिलाफ टिप्पणी की थी। आज सवेरे राज्यसभा की कार्यवाही शुरू होते ही भाजपा सदस्यों ने श्री खड़गे के खिलाफ नारेबाजी की। सदन के नेता पीयूष गोयल ने उनकी टिप्पणी की निंदा करते हुए कहा कि उन्हें देश और भाजपा से माफी मांगनी चाहिए। सभापति जगदीप धनखड़ ने सदन में हंगामे की स्थिति पर खेद व्यक्त करते हुए कहा कि ये स्वीकार्य नहीं है।
135 करोड़ जनता आज के दिन चिंतित है। क्या हमारा ये स्तर हो गया है कि हम एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते? हो सकता है किसी के विचारों से कोई सहमत न हो, हो सकता है आवेश में बाहर कोई बात कह दी गई हो, हो सकता है बात का आधार हो, निराधार हो, हो सकता है बात के ऊपर दो मत हो, पर उसका मतलब ये नहीं है कि नेता बोले तो इधर से डिस्टर्बेंस, प्रतिपक्ष के नेता बोले तो इधर से डिस्टर्बेंस। ये टिट फॉर टैट है क्या?
राज्यसभा में आज विनियोग चार और पांच विधेयकों पर चर्चा हुई। इन विधेयकों के अंतर्गत भारत की समेकित निधि और इसके बाहर की राशि के भुगतान और विनियोजित करने का प्रावधान है। चर्चा में भाग लेते हुए कांग्रेस सांसद डॉक्टर अमी याग्निक ने मनरेगा योजना के लिए कम आवंटन का मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि इस योजना को सुदृढ़ बनाने के लिए अधिक आवंटन की आवश्यकता है। किसानों और गरीबों के कल्याण के लिए किए गए सरकार के उपायों का उल्लेख करते हुए भारतीय जनता पार्टी के अरुण सिंह ने कहा कि किसानों को उर्वरक सब्सिडी उपलब्ध कराने के लिए सरकार ने एक लाख करोड़ रुपए से अधिक की अतिरिक्त अनुदान की मांग की है। तृणमूल कांग्रेस की डोला सेन ने विनिवेश नीतियों के लिए सरकार की आलोचना की। वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन कल बहस का उत्तर देंगी। देश में मादक पदार्थों के इस्तेमाल की समस्या और इससे निपटने के लिए सरकार के उपायों पर आज लोकसभा में संक्षिप्त चर्चा हुई। शिरोमणि अकाली दल की हरसिमरत कौर बादल ने देश के युवाओं के इस बुराई से पीड़ित होने पर चिंता व्यक्त की। उन्होंने कहा कि पंजाब इससे पहले कृषि सहित अनेक मानदंडों में अन्य राज्यों से आगे था। उन्होंने राजनीतिक दलों पर आरोप लगाया कि वे पंजाब में नशे की लत पर राजनीति कर रहे हैं और युवाओं के जीवन से खेल रहे हैं। भाजपा के सत्यपाल सिंह ने कहा कि नशे के आदी लोग दोषी नहीं बल्कि पीड़ित हैं। उन्होंने कहा कि नशे की लत बीमारी है और सरकार ने इससे निपटने के लिए कई कदम उठाए हैं।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बुधवार को लोकसभा में देश में नशीले पदार्थों के दुरुपयोग की समस्या और सरकार के उठाए गए कदमों पर नियम एक सौ तिरानवे के तहत चर्चा का जवाब देंगे। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने इस वर्ष अक्टूबर महीने में बारह लाख चौरानवे हजार नए सदस्य बनाए हैं। ईपीएफओ द्वारा जारी अस्थायी पेरोल डेटा से पता चलता है कि अक्टूबर 2022 में पिछले वर्ष 2021 के इसी महीने के मुकाबले इक्कीस हजार छब्बीस सदस्य बढ़े हैं। श्रम और रोजगार मंत्रालय के अनुसार इस अवधि के दौरान कुल बारह लाख चौरानवे हजार नए सदस्यों में से लगभग सात लाख अट्ठाईस हजार नए सदस्य ईपीएफओ कवरेज के अंतर्गत शामिल हुए हैं। केंद्र ने राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों से चीन, जापान, अमरीका, कोरिया और ब्राजील में कोविड के बढ़ते रोगियों के बीच पॉजिटिव नमूनों की अधिक संख्या में जीनोम सीक्वेंसिंग कराने को कहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के सभी मुख्य सचिवों और स्वास्थ्य सचिवों को इस आशय का पत्र लिखा है। उन्होंने सभी राज्यों को यह सुनिश्चित करने के लिए कहा कि सभी पॉजिटिव मामलों की जहां तक संभव हो उन्हें दैनिक आधार पर जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए निर्धारित प्रयोगशालाओं में भेजा जाना चाहिए। गुजरात में राज्य विधानसभा में गुजरात अनधिकृत विकास विधेयक नियमित करने के प्रस्ताव को आज पारित कर दिया गया। विधेयक राज्य में अक्टूबर में 2022 से पहले निर्मित अवैध व्यावसायिक, शैक्षणिक और रियल एस्टेट भवनों को शुल्क के भुगतान के पश्चात नियमित करेगा। इससे पहले राज्यपाल देवव्रत ने नवगठित विधानसभा को आज संबोधित किया और चुनावों में भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीत पर बधाई दी। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख और जम्मू कश्मीर बैंक लिमिटेड ने प्रदेश के कर्मचारियों को बैंकिंग सुविधाएं प्रदान करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इसके अंतर्गत जम्मू कश्मीर बैंक प्रशासन के साथ साथ उन अस्थायी कर्मचारियों की सबसे पसंदीदा ग्राहक का दर्जा देगा जिनके वेतन खाते जम्मू कश्मीर बैंक में हैं। लेह में उपराज्यपाल राधाकृष्ण माथुर की उपस्थिति में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। नमामि गंगे लोगों और नदी के जुड़ाव के कारण वैश्विक कार्यक्रम बन गया है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने आज नई दिल्ली में गंगा विचार मंच की कार्यशाला की अध्यक्षता करते हुए ये बात कही। ये मंच गंगा नदी से जुड़े विभिन्न पक्षों के बीच संवाद का मंच है। श्री शेखावत ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने नमामि गंगे को प्राकृतिक विश्व के संरक्षण के दस प्रमुख कार्यक्रमों में शामिल किया है। और अब आर्थिक जगत की खबरों के साथ हैं निखिल कुमार।
बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स 104 अंक लुढ़क कर इकसठ हजार सात सौ पर आ गया, जबकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 35 अंक नीचे आकर अट्ठारह हजार तीन सौ पिचासी पर बंद हुआ। फरवरी अनुबंध वाला सोना चौवन हजार छह सौ तीस रुपए प्रति दस ग्राम पर था और मार्च अनुबंध वाली चांदी उनहत्तर हजार पचास रुपए प्रति किलो पर थी और अंतर दिवसीय कारोबार में ब्रेंट कच्चा तेल अस्सी डॉलर प्रति बैरल से ऊपर कारोबार कर रहा था।
महिला क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया के साथ पांचवें और अंतिम टी ट्वेंटी मैच में एक सौ सत्तानवे रन के लक्ष्य के जवाब में भारतीय टीम ने ताजा समाचार मिलने तक पांच ओवर में दो विकेट पर 35 रन बना लिए थे। पहले बल्लेबाजी के लिए बुलाए जाने पर ऑस्ट्रेलिया ने 20 ओवर में चार विकेट पर एक सौ छियानवे रन बनाए। श्रृंखला में ऑस्ट्रेलिया ने पहले ही तीन एक की अजेय बढ़त बना रखी है। और अब कल के मौसम का पूर्वानुमान। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में घना कोहरा छाए रहने का अनुमान है। न्यूनतम तापमान 6 डिग्री और अधिकतम 22 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। मुंबई में आसमान साफ रहने के आसार हैं। तापमान 21 और 33 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। कोलकाता में भी सामान्य रूप से आसमान साफ रहेगा। तापमान 16 और 27 डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। जम्मू, श्रीनगर और गिलगित में आसमान साफ रहने के आसार हैं। तापमान 4 डिग्री सेल्सियस के नीचे और अधिकतम 14 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। पूर्वोत्तर क्षेत्र में गुवाहाटी, अगरतला और शिलांग में कोहरा या धुंध छाई रहेगी और बाद में आसमान साफ रह सकता है। गंगटोक में आमतौर पर बादल छाए रहेंगे और मध्यम वर्षा या बूंदाबांदी हो सकती है। सरकार ने भ्रामक खबरें फैलाने वाले तीन यूट्यूब चैनलों का पता लगाया है। पत्र सूचना कार्यालय की तथ्य जांच इकाई ने एक बयान में कहा है कि यूट्यूब चैनल देश के प्रधानमंत्री, उच्चतम न्यायालय, प्रधान न्यायाधीश, निर्वाचन आयोग और अन्य सरकारी योजनाओं के बारे में झूठे और सनसनीखेज दावे कर रहे हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। पुद्दुचेरी, लक्षद्वीप और गोवा सामाजिक प्रगति सूचकांक में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश बने। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा, विदेशी उपग्रहों के प्रक्षेपण के माध्यम से अंतरिक्ष क्षेत्र प्रमुख विदेशी मुद्रा अर्जित करने के रूप में उभर रहा है। पांचवीं स्वदेश निर्मित स्कॉर्पीन श्रेणी की पनडुब्बी वागीर भारतीय नौसेना में शामिल की गई। इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पहले ग्रीन स्टील ब्रांड का शुभारंभ किया। मोटा अनाज के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए संसद में मोटा अनाज खाद्य उत्सव मनाया गया और मुंबई में पांचवें और अंतिम महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को एक सौ सत्तानवे रन का लक्ष्य दिया। इसके साथ ही समाचार संध्या का ये अंक समाप्त हुआ।